श्री गनेशाय नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती लेकर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत बुरा जाता है तो आएस जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह न रहेगी निवेश करने के लिए समय बिल्कुल सही रहेगा इस दिन आप कही सोन से जुड़ा किसी भी तरह का आदान प्रदान आज आप कर सकते हैं. दोस्तो ये दिन आपके लिए आर्थिक तरकी के नए रास्ते खोल सकता है. ये दिन आपको आर्थिक तरकीज जरूर दिलाएगा, आपके खर्चे कम होंगे, वह आई ज्यादा रहेगी, पिजुल के खर्चे पे इस दिन होने की संभावना काफी कम रहेगी नोकरी पेशा लोगों के लिए ये दिन काफी अच्छा रहने वाला है, ग्रहमान आपके पक्ष में है, आपको मान प्रतिष्ठा मिलेगी, आपके कारेक्षित्र में वातावरन आपके अनुकुल रहेगा सहकर्मचारियों का सहयोग आपको मिलेगा आपके अधिकारियों से शाबासी भी इस समय में आपको मिल सकती है यानि आपका काम बहुत बढ़िया रहेगा जिससे आपके अधिकारी आपसे प्रभावित होंगे आपके कामों में मन भी लगेगा बोनस या सैलरी बड़त भी इस समय में होने की संभावना रहेगी धन प्राप्ति के हिसाब से दिन आप ही के फेवर में है अगर इस समय में नोकरी नहीं है तो प्रयास जरूर करे ग्रहनक्षत्र अनुकुल है लाब जरूर मिलेगा मनोमानचीत नोकरी आपको इस समय में मिल सकती है अगर स्टूडन्स की बात करते है तो स्टूडन्स के लिए समय शुब रहेगा इस समय में महत्व पुरूर फैसले ले और उस पर अमल करे लाब जरूर मिलेगा जो भी फैसले लोगे वो सही साबित होगे आपके फ्यूचर के लिए प्लानिंग करनी है तो ये समय आपके लिए बिल्कुल सही है जो विद्यर्थी अपने परिवार से दूर रहते हैं उन्हें परिवार से मिलने का मोका इस समय में मिलेगा यात्राय होने की भी सम्भावना रहेगी परिवार में कोई फंक्षन या कोई छोटी पार्टी होने की भी सम्भावना बनी रहेगी अगर personal life की बात करते हैं love life की बात करते हैं तो love life के लिए भी ये दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है partner से मिलना घुमना फिरना साथ समय व्यतित करना इन चीजों के लिए समय काफी अनुकूल है एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा वह संबंद अधिक मधूर बनेगे partners के बीच अगर पहले से ही किसी तरह की अन्बन बनी हुई है तो वो अन्बन जरूर दूर होगी प्रयास जरूर करे अन्बन या किसी तरह की दूरिया है तो मिट जाएगी दोस्तो हर काम में इस दिन आपको कामयाभी मिलने के संकेत है टेंचन नहीं रहेगा सोच पॉजिटिव रहेगी पेंडिंग कामों को भी पूरा करने के लिए समय अच्छा है संकेत दे रहा है दीहा सेहत संबंदी कोई भी परिशानिया आपको नहीं सताएगी पूरानी चल रही जो बीमारिया है उसमें भी आपको आराम मिलेगा इस समय में आपकी सेहत बहुत अच्छी रहेगी प्रसनताव आनंद में दीन व्यतित होगा दोस्तो स्वास्त अच्छा रहेगा उसे और अच्छा बनाने की कोशिश करे अपने फिटनेस पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है तो अपने फिटनेस पर अपने रहन सेन पर खान पान पर ध्यान जरूर दे सुबह टहलना जारी रखे एक्जरसाइज जरूर करे सोच पॉजिटिव रखे और मन मे हमेशा अच्छे विचारों को आने दे क्योंकि हमारे मिन में जो भी विचार बार बार आते है उन विचारों से ही हमारा फ्यूचर बनता जाता है तो हमारे विचारों पर भी हमारा नियंत्रन होना काफी जरूरी होता है इस दिन सफेद रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरрасल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भागय को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मकता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जि कोही भी जूते चपल फेक देते हैं कही कंपर उतार देते हैं। दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और लिए एक स्थान बनाएन उस्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है, इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें, clean रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे ज सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है, साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मौजूद होना शुब नहीं मान गया है, इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चीड़शेड़ा इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूड़ा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मकडी का अगर जाला है, तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है, जी हाँ वो अशुब माना जाता है, घर में मकडी का जाला होना अशुब हैं, इस से आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद